Everyone, my name is Manisha Bairagi, welcome to MLT Education Point. Previous lecture में हमने पढ़ा था डब्ल्यूबीसी के बारे में, ठीक है। हम सेल्स पढ़ रहे थे सारी, तो आरबीसी हमने पढ़ ली थी, डब्ल्यूबीसी के बारे में भी हमने देखा था, और आज हम पढ़ेंगे डब्ल्यूबीसी के टाइप्स के बारे में कि डब्ल्यूबीसी जो है वो भी बहुत सारे टाइप्स की होती है, उनके अलग अलग जो है वो फंक्शन होते हैं, ठीक है। डब्ल्यूबीसी मैंने आपको बताया कि डब्ल्यूबीसी के जो है वो दो टाइप्स होते हैं, ग्रेन्युलोसाइट और एक होता है ए ग्रेन्युलोसाइट, ठीक है। और ग्रेन्युलोसाइट में आ, होता है न्यूट्रोफिल, बेसोफिल और इओसिनोफिल। ग्रेन्युलोसाइट हम इसे क्यों कह रहे हैं? क्योंकि इसमें क्या प्रेजेंट होते हैं, ग्रेन्यूल्स प्रेजेंट होते हैं, यानी कि इसके अंदर क्या प्रेजेंट होते हैं, लोब्स प्रेजेंट होते हैं इसके न्यूक्लियस के अंदर, ठीक है। और ए ग्रेन्युलोसाइट यानी कि इनके न्यूक्लियस के अंदर कोई भी ग्रेन्यूल्स या लोब्स जो है वो नहीं प्रेजेंट होते हैं, इसीलिए इसको दो पार्ट में डिवाइड किया गया है, ग्रेन्युलोसाइट और ए ग्रेन्युलोसाइट। डब्ल्यूबीसी के बारे में हमने देखा था, तो डब्ल्यूबीसी को हम क्या कहते हैं, ल्यूकोसाइट, ठीक है। आरबीसी को हमने क्या कहा था, एरिथ्रोसाइट, और प्लेटलेट को हम कहते हैं थ्रोम्बोसाइट, ठीक है। इनका नाम जो है वो डब्ल्यूबीसी व्हाइट ब्लड सेल्स को हम क्या कहते हैं, ल्यूकोसाइट, ठीक है। अब बात करते हैं न्यूट्रोफिल की फर्स्ट, ठीक है। न्यूट्रोफिल ये क्या है, ग्रेन्युलोसाइट है, यानी कि इसके अंदर क्या प्रेजेंट होंगे, ग्रेन्यूल्स भी प्रेजेंट होंगे और यानी कि लोब्स प्रेजेंट होंगे, ठीक है। न्यूट्रोफिल 65 टू 70% जो है वो डब्ल्यूबीसी में प्रेजेंट होता है। अगर बात करें ग्रेन्युलोसाइट की, इओसिनोफिल, बेसोफिल और न्यूट्रोफिल की, तो इन तीनों में से सबसे ज़्यादा जो है वो कौन प्रेजेंट होता है, न्यूट्रोफिल प्रेजेंट होता है। कितना, 65 टू 70% यानी पैंसठ से 70% जो है वो न्यूट्रोफिल डब्ल्यूबीसी में प्रेजेंट होती है ग्रेन्युलोसाइट में, ठीक है। डायामीटर यानी कि इसका डायामीटर कितना होता है इसके साइज का, ठीक है, तो 12 टू 15 माइक्रोमीटर जो है इसका डायामीटर होता है। नॉर्मल वैल्यू इसकी कितनी होती है, two two thousand to six thousand M M, यानी कि दो हज़ार से छः हज़ार एम एम, किसी में सात हज़ार। मैं हर बार आपको यही बात बताती हूँ कि थोड़ा बहुत वेरिएशन आपको हर बुक में मिलेगा, चाहे नॉर्मल वैल्यू की बात करें, डायमीटर की बात करें, इसके साइज की बात करें, ठीक है। अब हम बात करते हैं इसके लाइफ स्पान के बारे में कि न्यूट्रोफिल का लाइफ स्पान जो है वो डब्ल्यूबीसी में यानी कि Blood में कितने दिन तक होता है, तो तीन से पाँच दिन तक ये आ, इसका लाइफ स्पान होता है, फिर क्या होती है, मर जाती है, ठीक है। लोब्स, लोब्स कहाँ प्रेजेंट होते हैं, आ, तो two to six lobes present होते हैं इसके न्यूक्लियस में, ठीक है। फर्स्ट सेल कम इन अभी फंक्शन क्या है इसका, उससे पहले न्यूट्रोफिल को हम पॉलीमॉर्फ भी कहते हैं। क्या कहते हैं, पॉलीमॉर्फ, ठीक है। पॉलीमॉर्फ भी इसे कहा जाता है या फिर मैक्रोफेज भी इसे कहा जाता है, ठीक है। फंक्शन क्या होते हैं इसके, first cell come in inflammation, यानी कि आपको जब इन्फ्लामेशन होता है तो डब्ल्यूबीसी का मेन रोल क्या होता है, fight against foreign particle, defence mechanism का काम जो है वो कौन निभाता है, डब्ल्यूबीसी, ठीक है। सबसे मेन रोल जो है वो डब्ल्यूबीसी का होता है। जब भी कोई बैक्टीरिया हमारी बॉडी के अंदर इंटर करता है ठीक है। तो ये स-, अ, मतलब हाँ सॉरी, बैक्टीरिया जो भी अपनी बॉडी के अंदर इंटर करता है तो सबसे पहले उन्हें किल करने का काम, जो डिस्ट्रॉय करने का काम कौन करता है, डब्ल्यूबीसी करता है। इसमें भी अलग अलग टाइप्स प्रेजेंट होते हैं, जिसमें ये सारी, अ, सेल जो है, लिम्फोसाइट हो गई, मोनोसाइट हो गई, सिनोफिल, ये सारी मिलकर क्या करेगी, उस बैक्टीरिया को किल करने का काम करती है, ठीक है। तो इन्फ्लामेशन यानी कि आपकी बॉडी में जब भी कोई इन्फ्लामेशन होगा तो इन सेल में से सबसे पहले न्यूट्रोफिल, यानी कि हमारी बॉडी में, हमारी बॉडी में डब्ल्यूबीसी में, ग्रेन्युलोसाइट में सबसे ज़्यादा न्यूट्रोफिल प्रेजेंट है, तो सबसे पहले अटैक भी वही करेगी, ठीक है। तो यानी कि जब भी कोई इन्फ्लामेशन होगा तो इंक्रीज हो जाएगी क्या, न्यूट्रोफिल जो है वो इंक्रीज हो जाती है। या फिर फेगोसाइटोसिस का रोल भी निभाती है। फेगोसाइटोसिस यानी कि एक तो कोई भी डेड सेल जो होती है हमारी Blood में, तो डेड सेल जो है वो इधर उधर घूमती रहती है, तो ये क्या करती है, उनको इस अपने अंदर क्या करती है, इन्फ्लक्ड कर लेती है, ठीक है। इन्फ्लक्ड करती है तो उसे क्या करेंगे, फेगोसाइटोसिस। या फिर कोई डिफेंस मैकेनिज्म, यानी कि कोई भी फॉरेन पार्टिकल, कोई भी बैक्टीरिया, वायरस कुछ भी हमारी बॉडी में इंटर करेगा तो उसको भी क्या करेगी, इन्फ्लक्ड कर लेगी, ठीक है। इसके अंदर जो है उसको खा जाती है, तो इसी, इसीलिए ये किसमें रोल निभाती है, फेगोसाइटोसिस में। और रिमूव डेड सेल, मैंने आपको बताया कि जो भी डेड सेल, जो भी मरी हुई सेल होगी उनको भी क्या करेगी, इन्फ्लक्ड करके फेगोसाइटोसिस के द्वारा किल कर देती है, ठीक है। तो ये हो गई न्यूट्रोफिल। अब हम बात करते हैं, उससे पहले एक बात और बता देती हूँ कि न्यूट्रोफिल, न्यूट्रोफिल अगर इंक्रीज होती है तो हम उसे क्या कहते हैं, न्यूट्रोफीलिया। क्या कहते हैं, न्यूट्रोफीलिया, न्यूट्रोफीलिया। और अगर कम हो जाएगी तो फीलिया की जगह आ जाएगा पीनिया, न्यूट्रोपीनिया, ठीक है, न्यूट्रोपीनिया। न्यूट्रोफीलिया मतलब कि इंक्रीज हो जाएगा, ठीक है, और न्यूट्रोपीनिया मतलब कि डिक्रीज हो जाएगा। तो न्यूट्रोफीलिया इंक्रीज किस कंडीशन में होगा, यदि आपको कोई इन्फेक्शन हुआ है, वायरल इन्फेक्शन हो गया, बैक्टीरियल इन्फेक्शन हो गया, या कोई इन्फ्लामेशन अगर हो गया है तो उस कंडीशन में हो जाता है। और डिक्रीज किस कंडीशन में होगा कि यदि आपकी बोन मेरो, अ, जो है वो प्रॉपर वर्क में सेल जो है वो प्रोड्यूस नहीं कर पा रही है, आपकी बोन मेरो में कोई इन्फेक्शन हुआ है, वो सेल को प्रॉपर प्रोड्यूस नहीं कर पा रही है, तो उस कंडीशन में न्यूट्रोफिल जो है वो क्या हो जाएगी, कम होने लग जाएगी। क्योंकि, अ, डब्ल्यूबीसी का फॉर्मेशन कहाँ से होता है, कौन से कहाँ से होता है, बोन मेरो से होता है, ठीक है। तो अगर बोन मेरो ही इसको कम प्रोड्यूस करेगी तो ऑब्वियसली इसकी, अ, वैल्यू जो है वो कम होनी ही है, ठीक है। तो ये हो गया न्यूट्रोफिल। अब हम बात करते हैं इओसिनोफिल के बारे में, ठीक है। तो जिस तरीके से यानी कि न्यूट्रोफिल हमारी बॉडी में यानी कि ग्रेन्युलोसाइट में डब्ल्यूबीसी में कितनी प्रेजेंट होती है, पैंसठ से सत्तर परसेंट, उसी प्रकार इओसिनोफिल जो है वो प्रेजेंट होती है वन टू सिक्स परसेंट प्रेजेंट होती है, ठीक है। डायमीटर इसका कै-, अ, कैसा होता है, सेम एज न्यूट्रोफिल, इसका ट्वेल्व टू फिफ्टीन होता है, उसका ट्वेल्व टू फोर्टीन माइक्रोमीटर होता है, ठीक है। नॉर्मल वैल्यू इसकी कितनी होती है, तो नॉर्मल वैल्यू होती है इसकी फाइव हंड्रेड टू फोर हंड्रेड एम एम, ठीक है, फोर हंड्रेड एम एम इसकी होती है। लाइफ स्पान इसका होता है एट टू टेन डेज, आठ से दस दिन तक ये जो है वो रहती है हमारी बॉडी में। उसके बाद लोब्स इसमें कितने होते हैं, टू लोब्स। इसमें क्या होते हैं, दो लोब्स प्रेजेंट होते हैं, इसीलिए इओसिनोफिल को क्या कहते हैं, बाई लोब्ड भी कहते हैं। क्या कहते हैं, बाई लोब्ड सेल भी कहते हैं, ठीक है। बाई लोब्ड सेल भी कहते हैं, बाई मतलब दो और लोब्ड मतलब कि दो लोब प्रेजेंट है, इसलिए इसको बाई लोब भी कहा जाता है। फंक्शन इसका क्या होता है, ये क्या करती है, एक केमिकल रिलीज करती है हिस्टामिन, यानी कि जब भी आपकी बॉडी में कोई इन्फ्लामेशन होता है तो क्या होगा, ये हिस्टामिन जो है वो इंक्रीज होने लग जाएगा, ठीक है, क्योंकि ये केमिकल रिलीज करती है, कब करती है हिस्टामिन का, जब आपको कोई इन्फ्लामेशन होता है, ठीक है। और in allergic condition eosinophil increase, या फिर कोई आपको एलर्जिक कंडीशन हुई है, कोई भी एलर्जी हो गया, वायरल बैक्टीरियल इन्फेक्शन के कारण जो भी एलर्जी अगर होती है तो सबसे पहले जो है वो इओसिनोफिल क्या होती है, इंक्रीज हो जाती है, ठीक है। और इसी तरीके से इसमें भी होगा, जैसे न्यूट्रोफिल में हुआ था कि अगर इओसिनोफिल जो होती है वो इंक्रीज हो जाती है तो उसे हम क्या कहेंगे, इओसिनोफीलिया, और अगर डिक्रीज हो जाती है तो हम उसे क्या कहेंगे, इओसिनोपीनिया, ठीक है। इंक्रीज का कब कंडीशन, किस कंडीशन में होगी, या तो आपको कोई इन्फ्लामेशन हुआ है या फिर कोई एलर्जिक कंडीशन अगर हुई है तो उसमें कौन इंक्रीज होगी, इओसिनोफिल, ठीक है। बेसोफिल, थर्ड वन है बेसोफिल। बेसोफिल जो है वो कितनी परसेंट होती है, ओनली 0.0.5 टू 1%, यानी कि सबसे कम जो है वो बेसोफिल दिखाई देती है, बहुत रेयर कंडीशन में दिखाई देती है, ठीक है। डायमीटर, डायमीटर इसका होता है एट टू टेन माइक्रोमीटर, इन दोनों से छोटी होती है और स्मॉलेस्ट सेल होती है डब्ल्यूबीसी की, क्या होती है, स्मॉलेस्ट, ठीक है, स्मॉलेस्ट सेल होती है किसकी, डब्ल्यूबीसी की, स्मॉलेस्ट होती है, बहुत कम दिखाई देती है। नॉर्मल वैल्यू इसकी कितनी होती है, ओनली जीरो टू थर्टीन एम एम होती है। लाइफ स्पान इसका कितना होता है, एट टू ट्वेल्व डेज, आठ से बारह दिन तक ये रहती है। लोब्स, इसमें भी दो से तीन लोब जो है वो प्रेजेंट होते हैं। और बेसोफिल जो है उसका फंक्शन होता है सिक्रीट हिपेरिन। क्या करती है, हिपेरिन। हिपेरिन क्या है, एक नेचुरल एंटीकोगुलेंट है। इसके बारे में हम प्रीवियस लेक्चर में डिटेल में पढ़ चुके हैं एंटीकोगुलेंट के बारे में, तो आप वहां जाके पढ़ लेना, ठीक है। हिपेरिन क्या है, हमारी बॉडी में नेचुरल एंटीकोगुलेंट, यानी हमारी बॉडी के अंदर Blood जो है वो क्लोट क्यों नहीं होता है, ठीक है, तो वो हिपेरिन के कारण ये एंटीकोगुलेंट जो हमारी बॉडी में प्रेजेंट होता है, जो कि क्या करता है, प्रिवेंट करता है Blood को क्लोट होने से, ठीक है, Blood को क्लोट होने से बचाता है हिपेरिन, ठीक है। तो ये पार्ट ग्रेन्युलोसाइट के हमने पढ़े, न्यूट्रोफिल, बेसोफिल और इओसिनोफिल। अब हम बात करते हैं एग्रेन्युलोसाइट के बारे में। एग्रेन्युलोसाइट जिसमें कि ग्रेन्युल्स जो है वो अब्सेंट होंगे, ठीक है। तो हम बात करते हैं एग्रेन्युलोसाइट के बारे में। अब हम बात करते हैं एग्रेन्युलोसाइट के बारे में। तो मैंने बताया आपको कि एग्रेन्युलोसाइट क्यों कहा जाता है, क्योंकि उनमें कोई लोब्स या फिर ग्रेन्यूल्स जो है वो नहीं प्रेजेंट होते हैं। जिस तरीके से हमने इओसिनोफिल को कहा था कि वो बाइलोब्ड होती है क्योंकि उसमें दो लोब प्रेजेंट होते हैं, इस प्रकार इसमें कोई लोब इसके न्यूक्लियस के अंदर नहीं होते हैं, ठीक है। फर्स्ट वन हम बात करते हैं लिम्फोसाइट की, ठीक है। तो लिम्फोसाइट हमारी बॉडी में प्रेजेंट होती है डब्ल्यूबीसी के अंदर, ठीक है, जो कि एग्रेन्युलोसाइट का एक पार्ट होता है, ठीक है। तो ये दो प्रकार की होती है, लार्ज लिम्फोसाइट और स्मॉल लिम्फोसाइट, ठीक है। स्मॉल लिम्फोसाइट जो है वो ज्यादा प्रेजेंट होती है देन किससे, लार्ज लिम्फोसाइट से। और लार्ज इसको क्यों कहा जाता है, क्योंकि इसका डायामीटर जो है वो ज्यादा होता है, लगभग इसका डायामीटर होता है ट्वेल्व टू फोर्टीन, ठीक है। तो इसका डायामीटर जो है वो ज्यादा होता है देन स्मॉल से, इसीलिए इसको लार्ज कहा जाता है। बट अगर नॉर्मल वैल्यू की बात करें तो स्मॉल जो है वो ज़्यादा पाई जाती है देन लार्जेस्ट है, ठीक है। अब लाइफ स्पान की बात करें हम लिम्फोसाइट की, तो लाइफ स्पान जो होता है लिम्फोसाइट का वो कितना होता है, लेस देन 24 आवर, ठीक है, 24 घंटे से भी कम जो है इसका लाइफ स्पान होता है लिम्फोसाइट का, ठीक है। फंक्शन इसका क्या होता है, produce antibody and cell mediated immunity. क्या काम करती है ये, एंटीबॉडी प्रोड्यूस करने का काम भी करती है और इम्यूनिटी प्रोवाइड करने का काम भी करती है, ठीक है। अब इसमें भी ये दो टाइप्स की होती है, एक तो होती है टी सेल्स और एक होती है बी सेल्स, ठीक है। तो टी सेल्स यानी कि टी लिम्फोसाइट जो होती है वो प्रोड्यूस होती है किसके द्वारा, थाइमस ग्लैंड के द्वारा। किसके द्वारा प्रोड्यूस होती है, थाइमस ग्लैंड के द्वारा, जो कि क्या करती है, इम्यूनिटी प्रोवाइड करती है। यानी कि जब भी कोई फॉरेन पार्टिकल, कोई भी एंटीबॉडी सॉरी एंटीजन जो है वो हमारी बॉडी के अंदर इंटर करेगा, कोई भी वायरस हो गया, बैक्टीरिया हो गया, ठीक है, जैसे ही उसने हमारी बॉडी में इंटर किया तो एंटीबॉडी क्या होगी, एक्टिव हो जाएगी। और एंटीबॉडी जैसे ही एक्टिव होगी वो इस टी लिम्फोसाइट को बोलेगी कि जा बेटा आ गया है बैक्टीरिया, मार दे उसको, ठीक है। तो ये क्या करेगी, टी सेल जो है वो एक्टिवेट होगी, थाइमस ग्लैंड के द्वारा इसका प्रोडक्शन जो है वो होता है। तो एंटीबॉडी जैसे ही एक्टिवेट होगी तो वो बोलेगी थाइमस ग्लैंड को, थाइमस ग्लैंड क्या करे, थाइमस ग्लैंड क्या सॉरी टी लिम्फोसाइट जो है वो किल कर देगी किसको, उस बैक्टीरिया को, उस एंटीजन को, ठीक है। और जैसे ही बैक्टीरिया किल होगा मोनोसाइट जाके क्या करेगा, उसको इन्फ्लक्ड कर लेगा। मोनोसाइट क्या होती है वो हम आगे देखेंगे, ठीक है। तो टी सेल जो है इसका फॉर्मेशन किसके द्वारा हो रहा है, थाइमस ग्लैंड के द्वारा। ये क्या प्रोड्यूस करता है, इम्यूनिटी प्रोड्यूस करता है, सेल मीडिएट इम्यूनिटी जिसे हम कहते हैं। और बी सेल यानी कि बी सेल जो होती है वो डराइव्ड यानी कि प्राप्त होती है कहाँ से, प्रोड्यूस होती है कहाँ से, बोन मेरो से, ठीक है। बोन मेरो से प्राप्त होती है, प्रोड्यूस करती है क्या, एंटीबॉडी। और इसकी सर्वाइवल यानी कि टी सेल जो है वो कम से कम 20 साल तक रहती है हमारी बॉडी में, ठीक है। ये सेल मीडिएट इम्यूनिटी जो है वो 20 साल तक जिंदा रहती है, ठीक है। अब मोनोसाइट की बात करें हम तो मोनोसाइट जो है वो टू टू सिक्स प्रेजेंट जो है वो हमारी बॉडी में प्रेजेंट होती है। सबसे लार्जेस्ट सेल जो होती है डब्ल्यूबीसी की क्या होती है, मोनोसाइट। सबसे स्मॉलेस्ट हमने देखा था कि कौन सी होती है, वो होती है बेसोफिल, और सबसे लार्जेस्ट जो होती है वो कौन सी होती है, मोनोसाइट, है ना। स्मॉलेस्ट और लार्जेस्ट इसको क्यों कहा गया है, क्योंकि इसका डायमीटर जो है वो ज़्यादा होता है और बेसोफिल का डायमीटर जो है वो कम होता है, ठीक है। इसका डायमीटर कितना होता है, 15 टू 18 माइक्रोमीटर जो है इसका डायमीटर होता है। नॉर्मल वैल्यू इसकी कितनी होती है, 100 टू 600 mm क्यूबिक, ठीक है। और लाइफ स्पान इसका होता है एक से दो दिन तक का। फंक्शन इसका क्या होता है, फेगोसाइटोसिस इन नेचर, जिस प्रकार से न्यूट्रोफिल में होता है इसी प्रकार इसमें भी होता है, ठीक है। तो फर्स्ट सबसे पहले एंटीबॉडी सॉरी एंटीजन जो है हमारी बॉडी में इंटर हुआ। जैसे ही एंटीजन इंटर होगा हमारी बॉडी में, ठीक है, सबसे पहले क्या प्रोड्यूस होगी, एंटीबॉडी प्रोड्यूस होगी इस एंटीजन के अगेंस्ट। ये क्या है, या बैक्टीरिया हो सकता है, वायरस वायरस हो सकता है, कोई भी फॉरेन पार्टिकल हो सकता है, ठीक है। एंटीबॉडी क्या होगी, एक्टिवेट होगी। जैसे ही एंटीबॉडी एक्टिवेट होगी ये टी लिम्फोसाइट को बोलेगी कि जा बेटा उसको किल कर दे। टी लिम्फोसाइट क्या करेगी, डायरेक्ट किल कर देगा उस बैक्टीरिया को, और किल करने के बाद तो ये मोनोसाइट जो होती है वो मोनोसाइट क्या करेगी, इसको इन्फ्लक्ड कर लेगी इसके अंदर, ठीक है। तो इस प्रकार की प्रोसेस जो होती है डब्ल्यूबीसी जो है उसका मेन रोल होता है डिफेंस मैकेनिज्म के लिए, ठीक है।
तो उसके बाद हम बात करते हैं प्लेटलेट की। ये तो हो गया हमारे डब्ल्यूबीसी के बारे में। अब हम बात करेंगे कि प्लेटलेट, ठीक है, तो क्या होती है platelet? Platelet are small and non nucleated. जिस प्रकार से आरबीसी में न्यूक्लियस नहीं होता है उसी प्रकार प्लेटलेट में भी न्यूक्लियस नहीं होता है। और अगर प्लेटलेट में न्यूक्लियस नहीं होता है तो जब इसका लाइफ स्पान जो है वो खत्म हो जाता है तो उसके बाद ये डिस्ट्रॉय होती है कहाँ पे? स्प्लीन में। स्प्लीन में आरबीसी भी स्प्लीन में ही जाके डिस्ट्रॉय हो रही थी और प्लेटलेट भी स्प्लीन में ही जाके डिस्ट्रॉय होगी। और डब्ल्यूबीसी में तो न्यूक्लियस प्रेजेंट होगा तो उसका लाइसोसोम क्या करेगा, उसको किल कर देगा, ठीक है, डिस्ट्रॉय कर देगा जो भी लाइफ स्पान खत्म होने के बाद जो भी डेड सेल वगैरह बचेगी, ठीक है। तो स्मॉल होती है, नॉन न्यूक्लिएटेड होती है, इसमें न्यूक्लियस नहीं प्रेजेंट होता है। इसका डायामीटर जो होता है वो टू टू फोर माइक्रोमीटर होता है। फॉर्मेशन इसका कहाँ होता है? Megakaryocyte in bone marrow, megakaryocytic in bone marrow, यानी कि ये जो एक जो चेन चलती है जब हिमेटोपोइसिस हम पढ़ेंगे, यानी कि डब्ल्यूबीसी का फॉर्मेशन, आरबीसी का फॉर्मेशन और प्लेटलेट का फॉर्मेशन। प्लेटलेट का फॉर्मेशन जो होता है जिसे हम क्या कहते हैं, थ्रोम्बोपोइसिस, ठीक है, थ्रोम्बोपोइसिस। प्लेटलेट की फॉर्मेशन की प्रोसेस को हम कहते हैं थ्रोम्बोपोइसिस। और ल्यूकोपोइसिस डब्ल्यूबीसी की फॉर्मेशन को और आरबीसी को फॉर्मेशन को, हाँ, प्लेटलेट की की फॉर्मेशन को हम क्या कहते हैं, थ्रोम्बोपोइसिस, ठीक है। आगे बात करते हैं लाइफ स्पान की, तो इसका लाइफ स्पान कितना होता है, एट टू इलेवन डेज, ठीक है। और नॉर्मल वैल्यू इसकी कितनी होती है, डेढ़ लाख से चार लाख जो है इसकी नॉर्मल वैल्यू होती है, ठीक है। अगर ये नॉर्मल वैल्यू इससे कम हो जाती है तो क्या हो सकता है, उसे हम कहते हैं थ्रोम्बोसाइटोपिनिया, ठीक है। और अगर इंक्रीज हो जाती है तो हम उसे क्या कहेंगे, थ्रोम्बोसाइटोसिस, ठीक है, ठीक है। अब थ्रोम्बोसाइटोपिनिया जो है वो किस कंडीशन में होता है, ठीक है, जब प्लेटलेट काउंट डिक्रीज हो जाती है, जो डेंगू आपने सुना होगा, ठीक है, तो जब डेंगू होता है तो उसमें क्या होती है, प्लेटलेट जो है वो बहुत ज़्यादा कम हो जाती है, तो उस वजह से क्या होती है, थकान होने लग जाती है और वो डेंगू होने में बिल्कुल बहुत ज़्यादा वीकनेस आ जाती है, ठीक है। तो प्लेटलेट जो है आप चेक करवाते रहें, ठीक है, अगर ये बढ़ गई तो भी प्रॉब्लम है और कम हो गई तो भी प्रॉब्लम है, ठीक है। डिस्ट्रॉय किसके द्वारा होती है, मैंने आपको बताया कि स्प्लीन के द्वारा होती है, ठीक है। और कि क्यों इसमें स्प्लीन के द्वारा होती है, क्योंकि इसमें न्यूक्लियस जो है वो नहीं प्रेजेंट होता है, तो न्यूक्लियस नहीं है तो लाइसोसोम भी नहीं होगा, तो किल किसके द्वारा होगी, स्प्लीन के द्वारा, ठीक है। फंक्शन क्या होगा इसका, मेंटेन ऑफ होम्योस्टेसिस, यानी कि ये क्या करती है, आपकी बॉडी में जो है वो प्लेटलेट जो होता है वो क्लोट फॉर्मेशन करता है। क्लोट यानी कि आपको जब भी कोई चोट लग जाती है, ठीक है, तो चोट लगने के बाद तुरंत आपका क्या होता है, वहाँ पे क्लोट बन जाता है, ब्लीडिंग बहनी जो है वो रुक जाती है। अगर जो है प्लेटलेट वो कम हो जाती है तो क्या होगा, क्लोट जो है वो नहीं बन पाएगा आपकी बॉडी में। ये क्या करते हैं, थर्टीन क्लोटिन फैक्टर रिलीज करती है प्लेटलेट, ठीक है, तो उनकी वो एक चेन के बेस पे काम करते हैं। क्लोटिन फैक्टर के बारे में भी हम आगे पढ़ेंगे, ठीक है। तो वो एक चेन के बेस पे काम करते हैं जो क्या करता है, एक के बाद एक के बाद एक को दूसरे को एक्टिवेट करता रहता है और इस तरीके से लास्ट में जाके फाइब्रिन बन जाता है, वहां पे क्लोट का फॉर्मेशन हो जाता है। आपने आपको देखा होगा जब आपको कोई चोट लग जाती है तो वो खून जो है वो धीरे धीरे बहना बंद हो जाता है और वहां पे क्या हो जाती है, एक क्लोट सा बन जाता है, छोटा सा थक्का बन जाता है, ठीक है। तो वो प्लेटलेट के कारण ही होता है। और अगर प्लेटलेट जो है वो कम, प्लेटलेट का फॉर्मेशन जो है वो कम होने लग जाता है तो क्या होगा, क्लोट नहीं बन पाएगा और ब्लीडिंग जो है वो होती रहती है, ठीक है। तो ये क्या करती है, होम्योस्टेसिस को मेंटेन करके रखती है। आपने सुना होगा कि जब गर्मी के समय में नाक में से भी ब्लीडिंग आने लग जाती है, स्टूल में से ब्लीडिंग आने लग जाती है, यूरिन में से ब्लीडिंग होने लग जाती है, तो वो प्लेटलेट कम होने के कारण ही होता है, ठीक है। क्लॉट का फॉर्मेशन करता है, मैंने अभी बताया कि क्लॉट फॉर्मेशन करती है, उसके बाद इन्फ्लामेशन से भी आपको बचाता है, ठीक है। तो ये फंक्शन होता है प्लेटलेट का। प्लेटलेट अगर बढ़ जाती है तो क्या होता है, प्लेटलेट बढ़ जाएगी तो वो अंदर ही अंदर क्या होने लग जाएगा, क्लोट बनने लग जाएगा, क्योंकि Blood इसका प्लेटलेट का काम ही क्या होता है, क्लोट का फॉर्मेशन करना, ठीक है। तो अगर प्लेटलेट ज़्यादा ही बनने लग गई, ज़्यादा मात्रा में बनने लग गई तो क्या होगा, यानी कि जैसे चार लाख है तो दस लाख है ऐसी मतलब बनने लग गई तो क्या होगा, अंदर ही अंदर क्लोट का फॉर्मेशन होने लग जाएगा और जिसे हम कहते हैं कैंसर, ठीक है। वो लिम्फ कैंसर हो सकता है, ब्रेस्ट कैंसर हो सकता है, ब्लड कैंसर हो सकता है, ठीक है। तो आज हमने पढ़ा डब्ल्यूबीसी की टाइप्स के बारे में और प्लेटलेट के बारे में, ठीक है। आ, मिलते हैं अगले लेक्चर में, और इसका पीडीएफ आपको टेलीग्राम ग्रुप पे मिल जाएगा और उसकी लिंक जो है वो डिस्क्रिप्शन में है। Thank you.